हेलो बच्चों, तो अपने लास्ट वीडियो के अंदर आपकी सिक्स पॉइंट फाइव क्वेश्चन नंबर छः तक कर लिए थे। सिक्स सेवन्थ क्वेश्चन इस तरीके से है कि prove that the sum of the squares of the sides of a rhombus is equal to the sum of the squares of the its diagonals. यानी कि हिंदी वाले बच्चे एक सम चतुर्भुज हैं जिसकी भुजाओं के वर्गों का योग उसके विकर्णों के वर्गों के योग के बराबर है। मतलब एक स्क्वायर है, डायग्राम के अकॉर्डिंग समझते हैं बच्चे इसको। डायग्राम देखो बच्चे, एक रोम्बस लेते हैं अपन, मतलब सम चतुर्भुज जिसकी चारों साइडें बराबर हो, ठीक है। इसका कुछ नाम दे दो A B C D, okay. इसने कहा कि इसकी चारों साइड का square, it means A B का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर प्लस ए डी का स्क्वायर, चारों के स्क्वायर का सम इसके डायगोनल के स्क्वायर के सम के बराबर। इसका मतलब तुम्हें डायगोनल यानी कि विकर्ण भी खींचने पड़ेंगे, ये दो डायगोनल खींच दिए, ठीक है। सपोज ये दोनों इंटरसेक्ट करते हैं ओ पे, ठीक है। गिवन लिख देंगे अपन rhombus A B C D, okay, whose diagonals A C and B D intersect at O। Hindi वाले बच्चे लिख देंगे एक समचतुर्भुज A B C D है जिसमें विकर्ण A C और B D O पर प्रतिच्छेद करते हैं, ठीक है, ओके, O पे इंटरसेक्ट करते हैं। ये बच्चे इसके साथ में ध्यान रखना, रोम्बस का मतलब रोम्बस के अंदर जो डायगोनल होते हैं वो नाइन्टी पे बाइसेक्ट करते हैं, ठीक है, नाइन्टी डिग्री पे बाइसेक्ट करते हैं एक दूसरे को। ये रोम्बस की प्रॉपर्टी होती है। समचतुर्भुज में विकर्ण आपस में नब्बे डिग्री के ऊपर प्रतिच्छेद करते हैं, इंटरसेक्ट करते हैं, ठीक है। ये नाइन्टी पे इंटरसेक्ट करते हैं। और दूसरी बात, नाइन्टी के साथ में जो डायगोनल से आपस में इंटरसेक्ट करने का मतलब है दोनों आपस में ऐसा होता है, देखो कि ये जितना ए ओ है उतना ही ओ सी है, जितना ओ बी है उतना ही ओ डी है, ठीक है ना। ये आपस में इक्वल है, ये भी ध्यान रखना। चलो ये अपने आगे जब काम आएगा देख लेंगे। हमें प्रूव क्या करवाना है बच्चे, टू प्रूव, प्रूव करवाना है कि चारों साइड का स्क्वायर का सम, यानी कि ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर प्लस डी ए का स्क्वायर इक्वल हो जाए दोनों डायगोनल के स्क्वायर के, यानी कि ए सी के स्क्वायर प्लस बी डी के स्क्वायर के। ये हमें प्रूव करवाना है, ठीक है बच्चे। चारों भुजाओं का स्क्वायर का सम उसके दोनों विकर्ण के डायगोनल्स के स्क्वायर के सम के बराबर हो जाए, ठीक है। चलो अब सुनो, सॉल्यूशन करते हैं अपन, प्रूफ। तो देखो बच्चे, हमें ये पता है कि जो रोम्बस होते हैं उसके डायगोनल एक दूसरे को नाइन्टी पे बाइसेक्ट करते हैं। It means जो ये triangle बना A O B, B O C, C O D, D O A या ए ओ डी को जो भी, चारों triangle आपस में कौन कौन से triangle होंगे, चारों राइट एंगल triangle होंगे। चारों triangle राइट एंगल होंगे मतलब समकोण त्रिभुज होंगे। और राइट एंगल triangle के अंदर पाइथागोरस लग जाता है, ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई हो सकती है इसके अंदर। चलो it means ये हुआ कि आप लिख सकते हो यहाँ पर we know that, थोड़ा स्टेटमेंट लिखोगे ज़्यादा अच्छा है।
In rhombus diagonals are bisect at ninety degree. एक दूसरे को कहाँ बाइसेक्ट करते हैं, नब्बे डिग्री पर बाइसेक्ट करते हैं दोनों, ठीक है। हिंदी वाले बच्चे लिख देना, हम जानते हैं कि समचतुर्भुज में विकर्ण एक दूसरे को नब्बे डिग्री पर काटते हैं, इंटरसेक्ट करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं, लिख देना, ठीक है। It means जो triangle लिया अपन ने A O B, suppose A O B is a right angle triangle, ठीक है। हिंदी वाला बच्चे लिख देना, अर्थात ए ओ बी त्रिभुज क्या है, समकोण त्रिभुज है, राइट एंगल triangle है। अब सुनो बच्चे, ये नब्बे डिग्री अगर मैं सिर्फ ए ओ बी को देखूँ तो यहाँ पर नाइन्टी है, ए ओ बी मतलब ये नाइन्टी डिग्री यहाँ पर है, इसका मतलब ये बेस है, ये हाइट है, कोई सी मान लो, सामने वाला परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। इसका मतलब अगर मैं सॉरी सामने वाला हाइपोटेनिस होता है, सॉरी बच्चे, इसका मतलब ए बी का स्क्वायर हाइपोटेनिस का स्क्वायर बराबर ओ ए का स्क्वायर प्लस ओ बी का स्क्वायर, इस triangle में अगर बात करूँ, ठीक है। ये हमारा इक्वेशन होगी, सपोज ये होगी इक्वेशन वन, ठीक है। एंड सेकंड की अपन अगर बात करें, नेक्स्ट ये ले लिया अपन, ये triangle ले लो, in triangle in right angle triangle बोल दो अब तो, ठीक है, राइट एंगल triangle हाँ बी ओ सी, ठीक है। बी ओ सी की बात करें तो बी सी का स्क्वायर बराबर आपके ओ बी का स्क्वायर प्लस ओ सी का स्क्वायर, यानी कि ओ बी का स्क्वायर प्लस ओ सी का स्क्वायर, ये हो गया हमारी इक्वेशन टू। नेक्स्ट ले लेते हैं अपन, ऊपर ले लेते हैं इन राइट एंगल triangle, अब ले लो ये सी ओ डी, ठीक है, समकोण त्रिभुज सी ओ डी में, इसमें ये हाइपोटेनियस हो जाएगा सी डी, तो सी डी का स्क्वायर बराबर ओ सी का स्क्वायर प्लस ओ डी का स्क्वायर, ठीक है। चलो ये हमारी इक्वेशन होगी बच्चे three. The next right angle triangle ये in right angle triangle A O D ले लो, चाहिए डी ओ ए बोल दो, एक ही बात है, ए ओ डी। इसमें ये हो गया हमारा हाइपोटेनियस ए डी का square equals to O A square plus O D का स्क्वायर, ये होगी इक्वेशन फोर। अब सुनो, अपने जो इक्वेशन बनाई, अब इक्वेशन को जरा अपन देखें तो यहाँ पर ए बी का स्क्वायर लग रहा है। अच्छा दूसरी बात आपके दिमाग में ये भी आ रही होगी कि सब में अपन ने पाइथागोरस थ्योरम क्यों अप्लाई की, सब में लिख सकते हो, यहाँ पर लिख देना according to Pythagoras theorem, according to Pythagoras theorem, सब में अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम सब में लिख देना बच्चे, ठीक है, अकॉर्डिंग एग्जाम में अच्छे मार्क्स आते हैं। तो ये सब बातें अपन ने क्यों लिखी, रीजन ये था कि हमें साइडों का स्क्वायर चाहिए था। तो फिर हमने सोचा यार साइडों का स्क्वायर तो राइट एंगल triangle ये है, तो फिर इसका मतलब हाइपोटेनियस जब ये पाइथागोरस अप्लाई करेंगे तभी साइड का स्क्वायर होगा, इसलिए हमने ये पाइथागोरस अप्लाई किया इसके अंदर, ठीक है ना। अब देखो ए बी आ गई, इसमें बी सी आ गई, इसमें सी डी साइड आ गई, इसमें ए डी साइड, चारों साइड आपस में आ गई। इसका मतलब हमने हमसे इसने पूछा था चारों का सम, इसका मतलब equation one two three four चारों का अपन सम कर देते हैं, ठीक है। मतलब अपन इक्वेशन वन और जो इक्वेशन वन प्लस इक्वेशन सबको आपस में क्या करवा दो, चारों इक्वेशन को आपस में ऐड ऐड करवा दो, जोड़ दो, ठीक है। ऐड जब करेंगे तो लेफ्ट लेफ्ट में लग देंगे, लेफ्ट में क्या है, ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, थर्ड में सी डी का स्क्वायर, ए डी का स्क्वायर इक्वल्स टू, इधर क्या है, O A plus O B का square, O A square plus O B square, ये वन में है, टू में O B plus O C है, O B square plus O C square, third में O C plus O D है, O C plus O D square. वहाँ अगर दिख नहीं रहा तो बच्चे मैं इधर लिख देता हूँ, इसमें O D O A plus O A O A plus O D है, ये हो गया। अब सुनो, अब हमने सोचा कि यार ये तो हमारा आंसर आ गया, लेफ्ट पोर्शन तो आगे देख लो blink, A B B C C D D A आ गया, ठीक है। इसको डी ए बोलो चाहे ए डी बोल दो, एक ही बात है, तो लिख देते हैं अपन इसको। तो फिर continue, A B square plus B C square plus C D square plus, भले डी ए बोल दो अपने, एक ही बात है, डी ए स्क्वायर, ठीक है, ओके। इधर देखो ओ ए और ओ ए, टू ओ ए, ठीक है, O B O B two O B, O C O C two O C का स्क्वायर तो लगा रहेगा, O D O D two O D बोल दो चाहे टू डी ओ बोल दो, एक ही बात है, टू ओ डी का स्क्वायर। दो सभी ये टू हैं बच्चे, ट्वेंटी मत समझना, ठीक है। ये टू ओ है, टू ओ बी है, टू ओ सी है, टू ओ डी स्क्वायर है, ठीक है, ओके। इसको अपन फिर कंटिन्यू लिख देंगे, इधर आ जाओ, इन सब में टू कॉमन है, इसमें भी टू है, इसमें भी टू है, इसमें भी टू है, इसमें भी टू है, तो टू अपन ले लिया कॉमन। पीछे क्या बचा, O A square plus O B square plus O C square plus O D square, ठीक है। अब बात आई इधर, ये कंटिन्यू बच्चे, स्पेस की कम कमी की वजह से आप चाहो तो मैं लिख देता हूँ। अब बात क्या आई इधर, ये देखो A B square plus B C square plus C D square plus D A square, ये कंटिन्यू है। अब आई बात कि लेफ्ट पोर्शन तो चलो यार आ रखा है, इधर ये आंसर नहीं आ रहा हमारे, इसमें क्या चाहिए हम, क्या चाहिए हमें, हमें चाहिए A C square plus B D square. अब हमने सोचा यार इससे ए सी बी डी कैसे आ सकता है, लेकिन यहाँ पर हमें माइंड यूज करना है बच्चे कि अगर हम यहाँ बात करें, ये कंटिन्यू है टू ओ ए की, क्या आपको सोल्यूशन में ओ ए चाहिए क्या? ओ ए नहीं चाहिए, ओ ए नहीं चाहिए, ओके। Then अगला ओ बी ओ सी कोई भी नहीं चाहिए, लेकिन हमने सोचा कि यार ये जो ओ ए है और इधर ये ओ सी है, ओ ए और ओ सी, ये दोनों मिलके ए सी बनाते हैं, सुनना ध्यान से। और ये पहले ही मैं मैंने आपको बता दिया था, यहाँ लिख देता हूँ, यहाँ आपको जो लिखना है एग्जाम के अंदर ऐसा बना के आपको इसके आगे लिखना है कि ओ ए बराबर है ओ सी के, ठीक है ना। रोम्बस के अंदर ये दोनों डायगोनल्स आपस में बाइसेक्ट इंटरसेक्ट करते हैं, बाइसेक्ट करते हैं टुकड़ों, ये वाला इसके बराबर होता है, ये वाला इसके बराबर होता है, ध्यान रखना। और देखो ओ ए बराबर O C equals to half A C भी कह सकते हैं भाई, जब ये ये बराबर, इसका मतलब ये आधा ए सी आधा ए सी, ठीक है ना, इसका मतलब कह सकते हैं हाफ ऑफ ए सी। इसी तरह नीचे वाले पे आ जाओ, ओ डी की बात कर लो चाहे ओ बी की बात कर लो, एक ही बात है। O D equals to O B बराबर ये हो जाएगा आधा बी डी, ठीक है, ओके, ये बात ध्यान रखना। ये तो बच्चे कंटिन्यू है, इधर लिख दिया अपन ने ओ ए का ओ ए, ओ बी का ओ बी, और ओ सी को भी अपन ओ ए लिख सकते हैं, ठीक है। तो because O C O A सब बराबर है तो इसको भी अपन ने ओ ए लिख दिया। ओ डी ओ बी बराबर है, इसको भी लिखा जा सकता है ओ बी, ताकि दो दो के जोड़े बन जाएं। ध्यान से समझना, ये continue, one O A one O A two O A का square, one O B one O B two O B का स्क्वायर, ठीक है, ये टू का टू, इन दोनों में फिर टू कॉमन आ रहा है, ठीक है, इन दोनों में फिर से टू कॉमन आ रहा है। और या फिर यहाँ आप कॉमन ले लो, या फिर यहाँ एक काम करो, अपन ओ ए को क्या लिख सकते हैं, हाफ ऑफ ए सी, तो टू तो यहीं रहने दो, कौन सा टू, ये वाला टू तो रहने दो, ओ ए का स्क्वायर है वहाँ पर, ओ ए को लिखा जा सकता है half of A C, half of A C ऊपर स्क्वायर स्क्वायर लगा दो, प्लस टू का टू, और यहाँ पर टू का to O B, O B को लिखा जा सकता है half of B D, half of B D, इसके ऊपर इसका स्क्वायर लगा दो, ठीक है। ये हाफ ऑफ ए सी नहीं लिखा मैंने, ए सी भी लिख देना, हाफ ऑफ ए सी का स्क्वायर, और ये हो जाएगा हाफ ऑफ बी डी का स्क्वायर। अब ये टू का टू मीडियम ब्रैकेट, ये टू का टू, अब इसको खोल लो आप, ये हो जाएगा A C square upon four plus ये भी खुल जाएगा भाई, वन का कोई मतलब है नहीं, ये हो जाएगा B D square upon four, ठीक है बच्चे। और इधर ये जो टू है वो कंटिन्यू है, कौन सा टू, ये वाला। अब इस टू से इसको आप काट सकते हो टू टाइम, इस टू से भी इसको काट सकते हो टू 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 टाइम, ठीक है। इसके बाद अपन बच्चे यहाँ कर लेते हैं, चलो अब ये हो जाएगा टू बाहर वाला एज it is, अंदर क्या बचा, यहाँ बचा A square A C square upon two plus B D square upon two. अब बाहर वाला टू एज it is, चाहो तो एल सी एम ले लो या फिर वन अपॉन टू कॉमन में ले सकते हो, तो दोनों का एल सी एम टू आ गया, तो A C square plus B D square बच गया। अभी दोनों मल्टीप्लाई में तो कट गया। अब इधर ये कंटिन्यू चल ही रहा था और यही हमें चाहिए था, तो लास्ट में आप ये लिख देना, इधर जो लेफ्ट में कंटिन्यू चल रहा था ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर plus D A का स्क्वायर, ये तो कंटिन्यू था इधर लेफ्ट, अपन सिर्फ राइट पोर्शन सोल्व कर रहे थे ना, तो राइट में आ गया हमारे पास सिर्फ ए सी का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर, ये देखो यही तो बचा, तो आ गया ए सी का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर। बड़ा आसान है, ये हमें प्रूव करना था, बड़ा आसान है बच्चा। देखो मैं चाहता तो इसको एक तरीका और भी है, यहाँ जैसे अपन ओ ए को ओ ए ओ जो दोनों माना ना कि ओ ए को भी ओ ए माना और ओ सी को भी ओ ए माना, जाके टू बन जाए, टू ओ ए और टू बी बन जाए। आप चाहते तो इसकी जगह भी half A C half A C रख सकते हो, half B D half B D रख सकते हो, चारों में यहीं पर दो दो ना बनाए भी ये वैल्यू रख सकते हो। बस वही है कि उसमें थोड़ा बड़ी कॉम्प्लिकेटेड वैल्यू हो जाती, तो अपने पहले छोटा बना के वैल्यू पुट कर दी सीधी, तो भी एक भी तरीका है। अब सुनो, ये जो जहाँ अपन लिखा ना ओ ए की जगह हाफ ए सी, ये चीज़ अपन को यहाँ शो करवानी है। हमारे पास स्पेस कम था, एग्जाम आपको ये चीज़ यहाँ पर करके आनी है कि हमने यहाँ से लिखा था, ठीक है ना। बाकी तो बड़ा आसान सा क्वेश्चन।